हाई गाईज, वेलकम तो गॉल फ्लेवर्स किचेन, आज हम बनाएंगे कोल्ड कॉफी विद आइस क्रीम, इसको बनाना बहुत ही असान है, बहुत जल्दी बन जाती है, और टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है इसका, यहां में ले रही हूँ, तेड़ कप थंडा दूद, द कपके अंदर डाल दूँगी और इसको मिक्स करूंगी, कॉफी को और शुगर को मिक्स करने के बाद, मैं इसके अंदर 1 तेल स्पून पानी डाल दूँगी, पानी आ बहुत ही धियान से इसकें अंदर डालिएगा, ज्यादा नहीं डालना है, एक ठिक पेस्ट बनाणा है इ अगर आप चाहें तो यहां पर पानी की जगे पर मलाई यहां फिर दूद भी डाल सकते हो अभी हम कॉफी को 15 मिनट के लिए बीट करेंगे जितना आप इसको बीट करेंगे कॉफी उतनी ही अच्छी बनेगी उतनी ही ज्यादा क्रीमी कॉफी बनेगी और अगर आप बीट नहीं भी करना चाहती हो तो तो भी कॉफी अच्छीeger बनेगी लेकिन बीट करने से कॉफी अच्छी बनती है और क्रीमी बनती है और इसका color जब light हो जाएगा और ये fluffy सी हो जाएगी तब आप समझाएगा ये ready हो गई है देखिए अभी यहां मैंने 15 मिनट से coffee को बीट किया है और इसका color भी change हो गया है अभी मैं एक blender के अंदर दूद डाल दूँगी और जो हमने coffee तियार की थी बीट की थी वो भी डाल दूँगी और chocolate powder डालोंगी ये optional है अगर आप चाहें तो इसके अंदर आप chocolate syrup भी डाल सकते हो और coffee को हम 2-3 मिनट के लिए blend करेंगे जितना आप इसको blend करोंगे उसके अंदर उतनी ही ज्यादा foam बनेगी अभी मैं इसके अंदर एक scoop ice cream डालोंगी और फिर से हम इसको blend कर देंगे अगर आपको ज्यादा ठंडी coffee चाहिए तो इसके अंदर आइस डाल सकते हो यहां मैं आइस के अंदर आइस डाल रही हूँ और glass को मैं रोल करते जाओंगी और उसके अंदर एक कोई भी random सा design बन जाएगा आप से जैसे भी होता है वैसे बना लिजीए design और हमारी coffee जो है वो हो इसके अंदर हम पोर कर देंगे मैंने अभी coffee इसके अंदर डाल दी है और जो हमारी ice cream बच गई थी तीन चाट स्कूप वो इसके उपर से हम डाल देंगे और चोकलेट सिरप के साथ हम गार्णिश कर देंगे और अभी मैं मिलूँगी आपको नेक्स रेस्पी के साथ तब तक लिए बाई बाई